समंदर में खड़े तेल के टैंकर से उठती आग की लपतें और धुए के गुबार की ये तस्वीर हॉंग कॉंग की है ये हाथसा उस समय का हुआ जब तेल का टैंकर वियत नाम से हॉंग कॉंग आ रहा था तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि आग लगने के बाद किस तरह से टैंकर के आसपास बचाओ दल और फायर ब्रिगेट के शिप आग को बुझाने में लगे हुए है तेल टैंकर में हुए बिस्पोर्ट की बजा से एक ब्यक्ति की मौत और चार लुट वहीं जहाज पर मौजूद तीन सदस्य लापता हो गए है हलंकि आग के लगने की बजा का अभी पता नहीं लगाया जा सका है लेकिन घटना इस तल पर मौजूद बचाओ दल अभी भी तीन लापता सदस्यों की तलाश कर रही है टैंकर में हुए बिस्पोर्ट की बजा से हुए नुकसान का आंकलन भी अभी नहीं किया गया आपको बता दें कि बीते दो सालों में हौंग कॉंग के दक्षडी समुद्री छेतर में किसी टैंकर में आग लगने की ये दूसरी घटना है